सो हाई गाईस आज हम डेस्क ऑर्गनाजर बनाने जा रहे हैं जो कि मैंने fully waste cardboard से बनाने जा रहे हैं जो कि मैने flip card और true medicine से मंगाया था जो मैंने box नहीं मंगाया थे बट मुझे box भी आ गया थे जो आज हम यह दो box मिला कि एक बड़ा असा desk organizer जिसमें हम colorful paints रख सके बॉक्स बनानी चाह रहे है तो गाइज मैंने पहले टेप से दोनों बॉक्स को स्टिक कर लिया उसके बाद मैं ये शीट चिपकाने जारी हूँ जो के मैंने स्टेशनरी शॉप से खरीदे थे अब हम इसमें कुछ कलाकारी करेंगे जो कि मुझे करना बहुत पसंद है और ये DIY वाशी टेप्स जो मैंने घर पे ही बनाये थे जो मुझे बनाना बहुत पसंद है तो मैंने ये बनाये थे घर पे ही और अब हम कुछ यहापे क्वेट्स अब यह हम कुछ लिखके उसको मेटालिक गुल्डन पेंसे हाइलेट करेंगे जिसे कि हमें बहुत ही अच्छा लुक आएगा और्गेनाइजर को मैं कलरफुल पेंस यूज कर रही हूँ क्यों कि मझे कलरफुल पेंस बहुत पसंद है और जो यह डॉम्स के ब्रश पेंस देख रहे हैं यह भी मैंने फ्लिपकार्ट से ही मंगाया थे ज्यूकि मुझे कुछ आफ़र में कम में पढ़े थे और यह मेना 26 शेड़ वाला है पेंस का सेट सो देखें किता सुन्दर लग रहा है और यह देखें मैं एक ट्रिक यूज करके अच्छे से एक फ्लावर के लिव्स बना रही हूं जोकि मुझे बनाना बहुत पासंद है और उसे सजाना भी बहुत पासंद है इसी तरह हम बॉक्स को अच्छे तरके से पूरी तरह से सजा लेंगे जोकि हमें डेस्क में रखने के लिए बहुत अच्छा दिखें क्यूट सा मुझे गोल्डन और सिल्वर ये डॉम्स के ब्रेश पेंस बहुत ही जाला पासंद है जिससे कि हम हाइलाइट कर सकते कुछ भी ये लिखिया आगे से अब हम इसे बॉक्स के बैक सेट से भी डेकोरेट करेंगे जो कि मैंने पीछे कुछ फ्लावस के डिजाइन और लिवस बना है और यहाँ पे गुड़ वाइट लिखिरें जो कि मुझे बहुत बहुत पसंद है लिखिना आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट, शेयर ज़रूर करें थैंक यू